नवश्कार दोस्तों, BR Health Solution में आपका स्वागत है 40 की एज पार करते ही, हमारे शरीर को कई बिमारियां घेर लेती हैं जैसे कि डाइबिटीज, मोटापा, ब्लड प्रेशर, हाइपर टेंशन, खून की कमी तो इन सभी बिमारियों के कारण, हमें ये महसूस होने लगता है कि हम लोग बुड़े हो रहे हैं यानि कि 40 की एज के बाद ही हमें लगता है, हमें बुड़ापे ने घेर लिया है लेकिन अगर बॉलिवोड के कुछ एक्टर्स की बात करें, तो वो 50 और 60 की एज से भी उपर हैं और देखने में वो बिल्कुल भी बुड़े नहीं लगते मैं बात कर रही हूँ अक्षे कुमार की, उनकी एज 50 साल से उपर है और आप अगर उनकी बॉड़ी को देखें, तो वो देखने में बिल्कुल फिट और फाइन है दूसरे नमबर पर अगर हम बात करें अनील कपूर की, उनकी एज 60 यर से उपर है 60 साल के बाद तो कंपने भी लोगों को रिटायर कर देती है लेकिन यहां पर अगर आप अनील कपूर को देखेंगे, तो देखने में वो बिल्कुल भी बुड़े नहीं लगते अगर आप शिल्पा शेटी की बात करें, तो उनकी एज भी 45 के अराउंट है लेकिन देखने में उनका शरीर भी फिट और फाइन है लेकिन अगर आप अपने आस पास नस्दीक निगा मारें और आप देखें कि अगर आपके आस पास अगर कोई इनसान 50 की एज में है तो आप देखेंगे या तो उसके बाल जढ़ चुके होंगे या उनके शरीर में कमजोरी आ चुकी होगी गठिया की प्रॉब्लम, डायबिटीस की प्रॉब्लम या मुटापे ने उन्हें घेर लिया होगा दोस्तों मैं आपको एक ऐसी चीज बताना चाहती हूँ जो हर एक सेलिब्रिटी उसे फॉलो करता है अगर आप सेलिब्रिटीस के डायट प्लैन की बात करो तो उनमें एक चीज कॉमन है वो लोग एक ऐसी चीज का सेवन करते हैं जो उनके शरीर को कभी भी बुड़ा नहीं होने देती मैं बात कर रही हूँ चने की चने में अगर आप काले चने का सेवन हर रोज करते हैं तो आप लोग जिन्दगी में कभी भी बुड़े नहीं होंगे क्योंकि काले चने हमारे शरीर को जवान बनाये रखने में काफी मदद करते हैं आज मैं आपको बताने वाली हूँ अगर आप भीगे चने का सेवन करते हैं तो आप अपने शरीर को कैसे स्वस्त रख सकते हैं दोस्तों अगर आपको भीगे चने का सेवन करना है तो आपको उसे रात को पानी में भीगो कर रखना होगा और सुबह खाली पेट उस चने को चबा कर खाना है अगर आप हर रोज अपनी इस चोटी सी आदत को बना लेते हैं तो आप बहुत ही जादा स्वस्त रह सकते हैं आप भीगे हुए चने का सेवन खाली पेट खुद भी करें और अपने परिवार को भी जरूर करवाएं अगर आप अपनी ये आदत बनाते हैं तो आपके शरीर को जो फाइदे होंगे चलिए उनके बारे में जानते हैं पहला फाइदा है कमजोरी दूर करता है अगर आपके शरीर में किसी भी तरह की कमजोरी आ चुकी है अगर आपको सुबह उठते ही आलस पन महसूस होता है तो आप सुबह उठते ही भीगे चने खाना शुरू करें इसके सेवन से आपके शरीर में पूरा दिन एनरजी रहेगी और आप अपना काम अच्छी तरह से कर पाएंगे दूसरा फाइदा है आपके शरीर से मोटापा दूर होगा आज कल मोटापे की प्रॉब्लम बहुती बढ़ गई है हर दूसरे इनसान को मोटापे ने घेर लिया है इसके दो कारण है एक तो हमारा गलत खान पान और दूसरी हमारी गलत दिन चर्या कारण कोई भी हो मोटापे को अगर आप बैठे बिठाए कम करना चाहते हैं तो खाली पेट भीगे हुए चने खाना शुरू करें चने में मजूद फाइबर हमारे शरीर से मोटापे को बहुत ही जल्दी कम करता है अगर आप एक महीना भी भीगे हुए चने खाली पेट खाते हैं तो आप 5-10 किलो वसन असानी से कम कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं आपके चहरे की उपर बिल्कुल भे रिंकल्स ना आएं आपके चहरे की उपर दाग धब्बे या पिंपल्स ना हो तो आप भीगे चने का सेवन खाली पेट जरूर करें भीगे चने में प्रोटीन काफी मात्रा में होता है और हमारे स्किन के लिए प्रोटीन काफी इंपॉर्टिट है अगर आपके चहरे की उपर 40 की एज के बाद रिंकल्स आने शुरू हो गए हैं तो आप भीगे हुए चने का सेवन करके अपनी स्किन को फिर से स्मूध और फाइन कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप डाइबिटीस के पेशन्ट हैं तो आपके लिए भीगे हुए चने खाली पेट खाना बहुत ही फाइदेमंद रहेगा क्यूंकि डाइबिटीस के केस में हमें दवाई खानी पढ़ती है हर रोज दवाई खाकर ही आप अपने शुगर लेवल को मेंटेन रखते होंगे लेकिन ये दवाईयां हमारे शरीर के उपर काफी साइड इफेक्ट करती हैं जिसके बारे में आपको आज नहीं पता चलेगा आज से 5 से 10 साल बाद आपको इसके साइड इफेक्ट दिखने लगेंगे आपकी किट्नी आपका लीवर कहीं भी आपके शरीर में फेलियर हो सकता है तो आप ध्यान रखें कि आप किसी नैचुरल तरीके से ही अपने डाइबिटीस को कंट्रोल में रखें अगर आप एक महीना भीगे हुए चने का सेवन खाली पेट करते हैं तो इससे आपकी डाइबिटीस कंट्रोल होने लगती है और आपको डाइबिटीस की दवाई भी नहीं खानी पड़ती तो दोस्तों ये हैं फाइदे अगर आप भीगे हुए चने का सेवन करते हैं इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शियर कीजिए और सबस्क्राइब कीजिए साथ ये साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके धनेवा दोस्तों